स्वागत है इस चैनल पर। ये है कक्षा 6 अध्याय 1 पेज संख्या 2 का प्रयास कीजिए। तो ये सवाल है, निम्नलिखित पंक्तियों में कौन सी संख्या सबसे बड़ी है तथा कौन सी संख्या सबसे छोटी है। तो हमें नीचे कुछ पंक्तियाँ दी गई हैं जिसमें से हमें सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या को पहचानना है। तो आइए शुरू करते हैं। ये है जो नियम होता है वो ये होता है कि सबसे पहले अंकों को गिना जाता है कि जिसमें सबसे ज़्यादा अंक होंगे वो संख्या सबसे बड़ी होगी। तो इसमें एक बात का हमेशा ध्यान रखना है कि संख्या के जो अंक हैं इसमें गिनती हमेशा दाएं तरफ से होती है। तो यहाँ से ये होगा वन टू थ्री, तो इस संख्या में जो टोटल अंक हैं वो हैं थ्री। अब देखते हैं इसमें, इसमें है वन टू थ्री फोर, इस संख्या में टोटल अंक हैं फोर। अब इसमें देखते हैं तो इसमें वन टू, इस संख्या में टोटल अंक हैं टू। अब इसमें देखते हैं one two three four five, इस टोटल संख्या में अंक हैं फाइव। अब इसमें देखते हैं तो वन टू थ्री, तो हमने देखा कि इसमें है तीन अंक। अब जो यहाँ पर है सबसे बड़ी संख्या का कौन सी होगी जिसमें सबसे ज़्यादा अंक होंगे, तो यहाँ पर है वन टू थ्री फोर फाइव, तो ये वाली जो संख्या है हमारी ये सबसे बड़ी संख्या है। तो सबसे बड़ी संख्या क्या होगी हमारी, फाइव नाइन सेवन एट फाइव। और अब यहाँ पर सबसे छोटी संख्या वो होगी जिसमें सबसे कम अंक होंगे। तो जाहिर सी बात है, देखते हैं वन टू थ्री, और जो सबसे कम अंक है वो इसमें है तो एटीन। अब इसी प्रकार हम कुछ और पंक्तियों को देख पर दो में भी हम देखते हैं सबसे बड़ी संख्या को और सबसे छोटी संख्या को। तो वही सेम प्रोसीजर, सबसे पहले हम अंकों की गिनती करेंगे किसमें सबसे ज़्यादा अंक हैं। तो सबसे पहले देखते हैं पहला, पहली संख्या वन टू थ्री फोर, इसमें टोटल अंक हैं चार। अब आते हैं इस वाली पे, तो इसमें है one two three four five, इस संख्या में टोटल अंक हैं फाइव। इसके बाद इस संख्या में वन टू थ्री, इसमें टोटल अंक हैं थ्री। अब इस संख्या में वन टू थ्री फोर, इस संख्या में टोटल अंक हैं फोर। अब इसके बाद इसी तरह से हम इसमें गिनते हैं वन टू थ्री, तो इस संख्या में टोटल अंक हैं थ्री। तो जो सबसे बड़ी संख्या वही होगी जो जिसमें सबसे ज़्यादा अंक होंगे। तो सबसे बड़ी जो संख्या है वो हमारी ये वाली है, और सबसे छोटी संख्या होगी जिसमें सबसे कम अंक होंगे। तो अब यहाँ पर हमें ये देखना है कि सबसे कम अंक किसमें, इसमें चार, इसमें तीन, इसमें चार, इसमें तीन। तो सबसे कम अंक जो हैं एक तो इसमें है और इसमें है। अब दोनों में अंक बराबर हैं, हमें ढूंढनी है इसमें से सबसे छोटी संख्या। तो सबसे छोटी संख्या वही होगी जिसके आखिरी का अंक भी छोटा होगा। तो देखो इसमें जो आखिरी का अंक है ये है थ्री, और इसमें जो आखिरी का अंक है ये है वन। अतः ये वाली संख्या इस संख्या से छोटी है। तो इस पंक्ति में सबसे बड़ी, सबसे छोटी, सबसे बड़ी, सबसे छोटी। इसी प्रकार हम देखते हैं अगली पंक्ति, इसमें भी हमें सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या ढूंढनी है। तो सबसे पहले हम अंकों की गिनती करते हैं, तो one two three four, one two three four five, इसमें फाइव, इसमें थ्री, इसमें फोर, इसमें थ्री। तो सबसे ज़्यादा जो अंक है वो इस संख्या में है, तो सबसे बड़ी ये वाली हो गई। अब हमें ढूंढनी है इन सब में सबसे छोटी कौन है। तो इसमें चार अंक हैं, ये भी नहीं होगी, इसमें चार हैं, ये भी नहीं होगी, इसमें तीन और इसमें तीन। अब इसमें और इसमें सबसे छोटी कौन है, तो जिसके आखिरी का अंक सबसे छोटा होगा वही सबसे छोटी होगी। तो देखो वन टू थ्री, इसके आखिरी का अंक थ्री और इसका वन, तो ये वाली छोटी। इसी प्रकार अब हम देखते हैं इस वाली पंक्ति को, इसमें भी हमें सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या ढूंढनी है। तो पहले अंकों को गिनते हैं, तो one two three four, one two three four, one two three four, one two three four five, one two, तो यहाँ पर हमारे फाइव मिल गए हैं। ये वाली संख्या सबसे बड़ी होगी। अब इसमें भी फोर, इसमें भी फोर, इसमें भी फोर, लेकिन यहाँ पर हमारे पास इसमें थ्री, तो ये वाली छोटी।